नमस्कार, आपके साथ में रोहित कुमार, आप हैं News4Nation पर। Telangana की अब बात करते हैं क्योंकि वहां पर भी चुनाव आज ही संपन्न हुए हैं और वहां पर किसी सरकार आ रही है, क्योंकि दक्षिण भारत का गेटवे कह सकते हैं Telangana और आंध्र प्रदेश को आप, और वहां से ही दक्षिण का किला भेदने की कोशिश कर रही है बीजेपी। लेकिन क्योंकि बेंगलुरु, क्योंकि जो, जो कर्नाटका है वहां पर बीजेपी को अभी हाल ही में जो चुनाव हुए वहां पर करारी हार का सामना करना पड़ा, वहां पर कांग्रेस ने शानदार जीत हासिल की और अब Telangana में बीजेपी क्या कुछ करने वाली है इस पर सबकी नजरें टिकी हुई हैं। तो बीजेपी, क्योंकि खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, अमित शाह, तमाम लोग वहां पर लगातार मोर्चा संभालते हुए नजर आए और वहां पर अब सरकार किसकी बन रही है, क्योंकि वहां पर जो है गैर बीजेपी और गैर कांग्रेस की सरकार वहां पर रही है, वीआरएस वहां पर सत्ता में रही है और ऐसे में इस बार वहां पर कौन सत्ता में आ रहा है, इसमें पोल ऑफ पोल्स क्या कुछ कह रहे हैं, क्योंकि चुनाव संपन्न हो चुके हैं और एग्जिट पोल लेकर के हाजिर हैं आपके सामने। तो बात करते हैं अलग अलग चैनलों की। तो जो चाणक्य का एग्जिट पोल है टीवी न्यूज़ 24 की तरफ से, उसमें 119 सीटें, क्योंकि जीत जो सरकार बनाने के लिए वहां पे चाहिए कुल 60 सीटें, और वहां पर कांग्रेस जो है उसको क्लीन स्वीप वहां पर करती हुई नजर आ रही है और कुल इकहत्तर सीटें आ रही हैं कांग्रेस को। वहां पर जो बीआरएस है वहां पर उनको सिर्फ 33 सीटों पर संतोष करना पड़ा, जिसकी मौजूदा वक्त वहां पर सरकार है, और बीजेपी वहां पर 7 सीटें लाती हुई नजर आ रही है, जबकि अन्य खाते में वहां पर 8 सीटें जा सकती हैं, जिसमें से ओवैसी की एआईएमआईएम भी शामिल है। टाइम्स नाउ ईटीजी सर्वे की तो वहां पर एआईएमआईएम को 5 से 7 सीटें आ सकती हैं, वहां पर बीआरएस को वहां पर 37 से 45 सीटें आ सकती हैं, बीजेपी को 6 से 8 सीटें, जबकि कांग्रेस के खाते में 60 से 70 सीटें। और यहां पर भी साफ लग रहा है कि कांग्रेस यहां पर पूर्ण बहुमत की सरकार बनाती हुई नजर आ रही है। इसके साथ साथ अगर टीवी नाइन पोल स्टार की सर्वे की बात करें तो A I M I, A I M I M के सर्वे में 6 से 8 सीटें आ रही हैं, वीआरएस को 48 से अंठावन सीटें आ सकती हैं वहां पर, जबकि बीजेपी के खाते में 5 से 10 सीटें आती हुई नजर आ रही हैं, जबकि कांग्रेस वहां पर वीआरएस जिसकी मौजूदा सरकार में वहां पर में जिसकी सरकार है वहां पर उसको टक्कर देती हुई नजर आ रही है और उसके खाते में 49 से 59 सीटें आती हुई नजर आ रही हैं। तो यहां पर मुकाबला बेहद करीब का है टीवी नाइन के सर्वे में। इसके साथ साथ जन की बात की बात करें तो यहां पर बीआरएस जो है उसको 40 से 55 सीटें, कांग्रेस को 48 से 64 सीटें, बीजेपी को 7 से 13 सीटें, जबकि अन्य के खाते में 0 सीटें आती हुई नजर आ रही हैं। और एआईएमआईएम जो कि ओवैसी की पार्टी है, हैदराबाद के इलाके में बड़ा प्रभाव है उनका, वहां पर 4 से 7 सीटें उनको आ सकती हैं। इंडिया टीवी सीएनएक्स के सर्वे की बात करें तो वीआरएस को वहां पर 31 से 47 सीटें, कांग्रेस को 63 से 79 सीटें आती हुई नजर आ रही हैं, जबकि बीजेपी 2 से 4 सीटें लाकर के बेहद निचले स्तर पर आप कह सकते हैं कि परफॉर्म कर रही है, जबकि अन्य के खाते में वहां पर 0 सीटें हैं, जबकि एआईएमआईएम के खाते में 5 से 7 सीटें जाती हुई नजर आ रही हैं। तो ये सर्वे है Telangana को लेकर के। अब बात करते हैं Telangana के साथ साथ Mizoram की भी।
तो Mizoram में वहां पर जो है आईएनसी यानी कांग्रेस जो है उसको दो से आठ सीटें आ सकती हैं, एमएनएफ को जो है वहां पर आपको पंद्रह से इक्कीस सीटें आ सकती हैं, जेडपीएम को बारह से अठारह सीटें आ सकती हैं और अन्य खाते में शून्य से पाँच सीटें जा सकती हैं। पूर्वोत्तर का राज्य है, मणिपुर के मुद्दे को लेकर के लगातार विपक्षी पार्टियां केंद्र की मोदी सरकार को घेरने की कोशिश करती रही हैं। ऐसे में मणिपुर जो है, जो Mizoram है, क्योंकि वहां से और मणिपुर की जो आग है क्या उसका असर उस पर दिख रहा है, वहां पर क्या कुछ हो रहा है, इस पर सबकी नजर टिकी हुई है। जबकि अगर रिपब्लिक भारत की बात करें तो बीजेपी को वहां पे शून्य से दो सीटें, आईएनसी को पाँच से नौ, एमएनएफ को दस से चौदह, जेडपीएम को पंद्रह से पच्चीस सीटें आती हुई नजर आ रही हैं। जबकि इंडिया टीवी सीएनएक्स के सर्वे में वहां पर बीजेपी को शून्य से दो सीटें, कांग्रेस को आठ से दस सीटें, एमएनएफ को चौदह से अठारह सीटें और जेडपीएम को बारह से अठारह सोलह सीटें आती हुई जो है वो नजर आ रही हैं। टाइम्स नाउ के सर्वे का इंतजार हो रहा है। कुल चालीस सीटों की विधानसभा है वहां पर और इक्कीस सीटें चाहिए सरकार बनाने के लिए वहां पर। और कांग्रेस वहां पूर्वोत्तर के राज्य से में जो है लंबे वक्त से सत्ता से दूर है। बीजेपी ने लगातार पूर्वोत्तर के तमाम राज्यों में या तो अपने दम पर या फिर हम समर्थन की सरकार बना रखी है और ऐसे में वहां पर बीजेपी बहुत अच्छा परफॉर्म करती हुई नजर तो नहीं आ रही है, लेकिन वहां पर उसकी जो सहयोगी दल है उसके आंकड़े जो है बीजेपी को खुश करने वाले हैं। ऐसे में मणिपुर पूर्वोत्तर का एक राज्य है, वहां पर जिस तरीके से लगातार हिंसा हो रही है उस हिंसा के बाद पूर्वोत्तर किसी राज्य में पहला चुनाव है और ऐसे में देखना होगा कि Mizoram में सरकार किसकी बनती है। तो हमने आपको अलग अलग वीडियोस में बताया कि अलग अलग राज्यों में जो विधानसभा के जो पांच राज्य जहां चुनाव हुए हैं उसमें किसकी सरकार बन रही है। तो सबसे पहले बात करते हैं कि मध्य प्रदेश, वहां पे बीजेपी आती हुई नजर आ रही है, कांग्रेस वहां पर सत्ता के करीब है, टक्कर जो है वो कांटे का है। कांग्रेस की बात करें तो वो उसकी विदाई होती नजर आ रही है राजस्थान से, एक औसत निकाले तो वहीं बीजेपी सत्ता में वापसी करती हुई नजर आ रही है। छत्तीसगढ़ में जो है बीजेपी को सत्ता से दूर रहना पड़ेगा, कांग्रेस अपनी सरकार को बचा पाने में वहां पर कामयाब होती दिख रही है। जबकि Telangana में वहां पर कांग्रेस को एक क्लीन स्वीप नजर आ रहा है और कांग्रेस वहां पर सत्ता में वापसी करती हुई नजर आ रही है। यानी कि कांग्रेस के हाथ से अगर एक राज्य राजस्थान निकल रहा है तो Telangana का फायदा भी उसको होता हुआ नजर आ रहा है और बीजेपी के लिए यहाँ पर पाने के लिए राजस्थान है और बचाने के लिए मध्य प्रदेश। इसके साथ साथ Mizoram की बात करें तो Mizoram में भी बीजेपी समर्थित सरकार बनती हुई नजर एग्जिट पोल में आ रही है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, नमस्कार।